Friends, warm welcome to my channel. तो दोस्तों आज हम वीडियो में बात करने वाले हैं एक ऐसे कंपनी के बारे में जिस पे बहुत ज़्यादा एक तरह से आप देखो जो नया सर्कुलर निकल के आया है जहाँ पे वो कंपनी मर्ज हो रही है एक दूसरी एंटिटी के साथ में। वहाँ पे एक बहुत बड़ा स्कैम जैसा ही होता हुआ दिख रहा है। कहीं ना कहीं एक एनसीएलटी का जो प्रोसीजर है, जो कि बैंक्रप्सी का प्रोसीजर है, वो चल रहा था। उसके चलते जो Retail इन्वेस्टर है जिन्होंने अपना पैसा उसमें इन्वेस्ट किया था, उनको बहुत बड़ा एक यहाँ पे झटका लगने वाला है। सो, ये जो दोस्तों कंपनी है उसके बारे में हम बात कर रहे हैं। इस कंपनी आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, उसका नाम है नेशनल स्टैंडर्ड्स लिमिटेड। सो दोस्तों होने वाला ये है कि ये जो नेशनल स्टैंडर्ड्स लिमिटेड है, ये कंपनी आपका मर्ज होने वाला है Lodha डेवलपर्स के साथ में। एंड सबसे डेंजरस चीज़ यहाँ पे ये है, जो कंपनी के तरफ से, जो बोर्ड के तरफ से यहाँ पे एमलगमेशन जो रेशियो बताया गया है, that is very disheartening. Nine fully paid up equity share of ten each of MDL, माने यहाँ पे ये हो गया आपका जो Lodha डेवलपर्स है, for every hundred fully paid up equity shares of ten held in each of the company. तो अगर आपके पास सौ शेयर्स रखे हुए हैं National Standard India के, उसके बदले में आपको Lodha बिल्डर या फिर जो Lodha के नाम से हम इसको शॉर्ट फॉर्म जानते हैं, अदरवाइज इसका जो आप एग्जैक्टली नाम देखोगे that is Macrotech Developers, इसीलिए यहाँ पे सर्कुलर में एमडीएल बताया गया है। तो मैक्रोटेक डेवलपर या फिर Lodha जो ग्रुप है उनका जो शेयर है उसके नौ शेयर, तो हंड्रेड इस टू नाइन का यहाँ पे रेशियो बताया गया है। ये बहुत ज़्यादा डिसहार्टनिंग इसीलिए है क्योंकि नेशनल की अगर हम बात करें उस शेयर का प्राइस दस हज़ार रुपये है, एक शेयर दस हज़ार रुपये का अभी का रेट है, वेराज Lodha एक शेयर मात्र बारह सौ का है, तो उससे दस गुना सस्ता। एंड यहाँ पे ऊपर से एक चीज़ और, और यहाँ पे जो रेशियो भी है वो one is ten is to, आपने देखा हंड्रेड इस टू नाइन का रेशियो है, तो वहाँ पे भी वन इस टू टेन, तो ऑलरेडी दस गुना वो सस्ता है, प्लस वन इस टू टेन का अप्रोक्सीमेट रेशियो, तो कहीं ना कहीं हंड्रेड टाइम्स, तो एक तरह से नाइन्टी नाइन परसेंट जो Retail इन्वेस्टर है उनको अपना पोर्टफोलियो में उनको लॉस होता हुआ दिख सकता है। And unfortunately you can not sell, क्योंकि यहाँ पे लोअर सर्किट का भी काम चालू हो गया। ऑब्वियसली लॉन्ग टर्म में इस स्टॉक ने बहुत पैसा बना के दिया है लोगों को। अगर हम लास्ट एक महीने या फिर छः महीने एक साल का अगर हम ग्राफ देखें तो आप देख सकते हो अट्ठारह सौ परसेंट रिटर्न। इसका मतलब क्या है, जो शेयर पाँच सौ रुपये के भाव पे ट्रेड कर रहा था वो कहीं ना कहीं हाईएस्ट पीक पे उसने अट्ठारह हज़ार का भाव दिखाया, तो बहुत ज़्यादा पैसा बना के दिया है आपको, दो हज़ार गुना। तो जितना भी आपका इन्वेस्टमेंट है उससे ट्वेंटी टाइम्स रिटर्न आपका आ गया। तो आपने अगर प्रॉफिट बुक कर लिया है तो डेफिनेटली आप अभी अच्छे खासे मुनाफे में बैठे हो, लेकिन अगर आपने प्रॉफिट नहीं बुक किया है तो यहाँ से निकल पाना अभी बहुत ज़्यादा मुश्किल होने वाला है, क्योंकि यहाँ ये लोअर सर्किट अब ये लगता ही रहेगा, क्योंकि ये जो रेशियो है ये डेफिनेटली किसी को नहीं पसंद आने वाला है। अगर सिंपल कैलकुलेशन में हम समझे तो मैंने यहाँ पे स्क्रीन में लिख के भी रखा हुआ है, आप देखिए, अगर आपके पास सौ शेयर्स नेशनल्स के रखे हुए हैं जो कि हंड्रेड इस टू नाइन का रेशियो है, तो आपका इन्वेस्टमेंट कहीं ना कहीं बनता है दस लाख रुपए का, क्योंकि दस हज़ार का शेयर अभी चल रहा है। उस रेट पे मैं पकड़ रहा हूँ, हाईएस्ट का तो मैं सोच ही नहीं रहा क्योंकि हाईएस्ट पे भी बहुत लोगों ने बाई किया होगा। अभी के रेट के हिसाब से दस लाख का इन्वेस्टमेंट है, उसके बदले आपको क्या मिलेगा, नौ शेयर्स मिलेंगे मैक्रोटेक के। उसका क्या वैल्यू है, उसका वैल्यू मात्र ग्यारह हज़ार रुपये, क्योंकि बारह सौ का शेयर अगर आप नौ शेयर के साथ कंपेयर करोगे जस्ट इलेवन थाउजेंड रुपीज़, तो दस लाख रुपए के अगेंस्ट में आपको ग्यारह हज़ार रुपये के शेयर्स मिल रहे हैं। तो ये बहुत भयंकर एक लॉस है, जस्ट नाइन्टी नाइन परसेंट आपका वेल्थ यहाँ पे वाइप आउट हो रहा है। तो बहुत अनफॉर्चुनेट होंगे वो लोग जिनके पास होल्डिंग है। ये कहीं ना कहीं एन सी एल टी या फिर ये जो प्रोसीजर्स चलते हैं ये हमेशा रिस्की होते हैं। कोई बहुत सारे ऐसे कंपनी हैं जिस पे आपको लगता होगा कि ये रिवाइव हो सकते हैं। आप जैसे कि आलोक इंडस्ट्रीज़ को ले लीजिए, इससे पहले जब पतंजलि ने टेक ओवर नहीं किया था, उस समय जो कंपनी थी उस पर भी बहुत ज़्यादा ये था कि उस पर पैसा बनेगा नहीं बनेगा, तो बहुत ज़्यादा उस पर भी रिस्क फैक्टर था। तो कहीं ना कहीं ये थोड़ा सा रिस्की डेफिनेटली हो जाता है कि जो एन सी एल टी प्रोसीजर में टेक ओवर के बाद में कंपनी का क्या प्रेजेंट सिचुएशन रहेगा। ऑब्वियसली अगर आप निकल गए हैं तो आपको सोचने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर नहीं निकल पाए हैं आपको ये करना है कि एवरी डे आपको एक सेल ऑर्डर लगाते रहना है। किसी भी दिन गलती से भी कोई बायर आपको मिल जाए तो आपको पोजीशन काट के निकल जाना है। जितना ज़्यादा जल्दी आप निकलोगे उतना आपको यहाँ पे मुनाफा होने वाला है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये कंटेंट आपको लॉजिकल लगा, आपको कंटेंट अच्छा लगा होगा। अगर कंटेंट अच्छा लगा तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें एंड ऐसे ही सपोर्ट करते रहें। एंड ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए नेक्स्ट वीडियो का आपको इंतज़ार करना पड़ेगा। एंड साथ ही आपको ये करना पड़ेगा कि आपको ट्विटर एंड Telegram पे भी मुझे फॉलो करना पड़ेगा, ताकि कभी भी कोई भी वीडियो मैं अपलोड करूँ मैं वहाँ पे लिंक भी शेयर कर देता हूँ एंड आपको कहीं भी वीडियो मिस करने का कोई चांस नहीं मिलेगा। तो आप ज़रूर उसको भी सब्सक्राइब करके रखें एंड नेक्स्ट वीडियो के लिए डेफिनेटली वेट करें। Thank you so much.